नमस्कार दोस्तों, आज हम चर्चा करने वाले हैं MCQS ON ONION, ONION जिसका वानस्पतिक नाम है ADM SEPA, फैमिली है इसकी L.E.S.E. और जो ONION है उसका सेंटर और पोरिजन वाना जाता है, सेंटरल एसिया और जो ONION है उसका जो क्रमोजन नंबर है वह है टू इन बराबार सिक्स्टिन करो ओनियन का जो क्रमोजन नंबर होता है वह होता है सोला तो हम देखते हैं इस पर MCKS सबसे पहला कोश्चन है पंजेंसी इन ओनियन बल्ब इस डू टू ओनियन बल्ब में पंजेंसी है चरपरहाट किसके कारण से होती है अगले प्रश्चन क्यों चलेंगे अगला प्रश्चन है वीच ऑफ फॉलविंग इस मेजर टीस ओफ ओनियन इन इंडिया इन में से कौन से की डीस इस ओं इंडिया में ओनियन की मेजर डीस जाती है ऑप्षन ब्लाइट ऑप्षें बीए है इस माट ऑप्षें सीह्चा ओफ और आप्षें जिसका जो bulb color है कु सा होता है वो वाइट कलर का होता है इन में से कौन सी गराइटी का color वाइट कलर का होता है, तो option A है भी मा राज, option B है भी मा सुब्रा ॉप्सन P है S पूशा माध्वी और option D है अरका कल्यान तो इन में से किसके बलब का color होगा तो जो भीमा सुब्रा है उसका जो बल्ब दे गलर है वो वाइट लर का होता है। है अगला प्रश्ना था है ओनिया इस हाइ़ साइली ओनियन किस प्रकार उनियन में किस प्रकार का पॉलिनेशन पाइया है। option एप्शन कोन किस प्रकार प्रनेशन पाया था इए पूछा गया था गुज्रात सी 2019 में अगला प्रशना आता है The edible portion of onion Is modified stem जो edible portion है Onion का modified stem है उसको किस नाम से जाना जाता है Which is known as उसको किस नाम से जाना जाता है Option A है rhizome Option B है bulb Option Z है tuber Option D है rhizome तो rhizome हैं डबल हो गया है तो जो इसका correct answer है जो जो have beautiful stem है उसको bulb की नाम से जाना जाता है है मतलब हमारा जो बी option है वो correct answer है अगला प्रशन होता है वीच आप फॉलोविंग इस्टेट रेंक फर्स्ट इन ओनियन प्र प्रोडक्शन भारत में कौन सा स्टेट में उनियन का प्रोडक्शन सबसे ज़्यादा होता है option A है महाराष्ट्रा का option B करनाटा का option C है गुजरात और option D है मध्यपर्देश तो अनियन का सबसे ज़्यादा production होता है वह होता है महाराष्ट्र में अगला प्रशना था minimum isolation distance for foundation sheet production of onion के foundation sheet production के लिए isolation distance कितनी रखी जाती है option A है 500 मेटर option B है 1000 मेटर option C है 1500 मेटर या option D है 2000 मेटर तो foundation sheet के लिए जो isolation distance रख जाती है वो रख जाती है 1000 मेटर अगला प्रशना आता है प्रोटो एंडरस condition favor cross pollination is प्रोटो एंडरस condition किस में cross pollination को बढ़ावा देती है option A है cabbage option B है onion option C है Spanish या option D है bottle guard तो इसका जो correct answer है वो है onion अगला प्रशना आता है onion bulb show bolting is the temperature remain below onion में bolting कब show होती है जब temperature कितने degrees से नीचे जाएगा तो उसमें bolting show होगी option A है 30 degree Celsius option B है 25 degree Celsius option C है 10 degree Celsius या option D है 15 degree Celsius अगर 15 degree Celsius से नीचे ताप मन जाता है तो इसमें onion में bolting हो जाती है तो जो correct answer है वो है 15 degree Celsius correct answer है वो है 15 degree Celsius अगला प्रशना आता है pre harvest spray of which of the following is done to reduce storage loss of onion onion के storage loss को बचाने के लिए निमन में से किसका इस्प्रे किया जाता है option A है में मेलिक हाइटर जीए जिप्रेलिक एसीड ऑप्शन C आई बी इंडल्विटारिक एसीड जा ऑप्शन D है इथे फॉन तो प्री हार्वेस्ट इस्प्रे किया जाता है किसके लिए Reduce To Storage Lowe's को पर कम करने के लिए प्री हार्वेस्ट किसका इसप्रे करते हैं तो वो करते हैं मेलिक हाइडरज एक का इसका इस्प्रे करना 當 minutes 75 में किसके दवारा ओनयन का हाइब्रिथ प्रोग्राम के सटी जाया घएंगradas फॉब्स हीज ऑप्शन EU हलब्सन बी है बीडी डॉक डॉकर ऑप्शन सी है वी शुरूप या ऑप्शन डी है एच जॉन्स तो जो 1925 में जो हाइब्रेड ओनिन का प्रोग्राम चला गया था वो चला गया था एच जॉन्स के द्वारा किसी भी प्रशन में आपको और किसी प्रकार की तूटी लगे तो क्रपया करके कमेंड करके जरूर बता और इसी तरह की वीडियो प्राप्त करने के लिए हमारे चनल को आज ही सस्क्राइब करें अगला प्रशना आता है क्यूरिंग इस दन इन वीच ग्रॉप की स्कुरोप में क्यूरिंग किया थी ऑप्शन है ओनियन ऑप्शन भी गार्लिक तोमेटो तो क्यूरिंग मैंली कि सर रिलेटेड है तो क्यूरिंग जो रिलेटेड है वो है ओनियन से अगला प्रशना आता है अगला प्रशना आता है अगला प्रशना आता है अरका प्रगरती विराइटी ओफ ओनियन इस चुटेबल फोर जो अरका प्रगरती विराइटी है है ओनियन की वो किस मौसं की लिए सुटेबल है और बिसेजन और फूप्षन बी है खरीब सीजन औप्षन सी है और बी बहुत और बहुत ऑप्रगरती समर चुटेबल मनुद संबल है वो इसके लिए और hooरभे ऑरखरीब दोनों कीम और अर्षन होग बिज़र कितनी होती है, option नहीं है, 8-10 kg प्रति हेक्टियर, option B है 18-20 kg प्रति हेक्टियर, option C है 5-10 kg प्रति हेक्टियर, या option D है 25 kg प्रति हेक्टियर, तो इसका जो correct answer है, वो है 8-10 kg प्रति हेक्टियर, इसका correct answer है, आगला प्रुर्ष्न ता है एलाइछ प्रोपाइल डाइस अल्फाइट प्रेजेंग इन विच क्रोम एलाइल प्रोपेल डाइस क्रोम्हाय किश क्रोम में पाया जाता है option A है के रोट.. औपशन B है ओनियेन। औपशन C है रदिस। या option D है या बेट रोट.. तो अगला प्रशना आता है अरका पितांबर किसकी वेराइटी है आप्षिन उने हैं yellow colored onion white colored onion red colored onion और करिशन पुछ प्रकार की ओनियस्च की variety है तो फूशां पितन है आता तो पूशां पितन ही मैंगों की variety जो अरका पितन ही वह ओनियस्च की सब्धारों देटा 悲ाता हैुतो पुर्फ है अगला प्रश्चन है इन ब्रेडिंग डिस्पर्शन पार्शन पाजाता है। अगला प्रशनाता है which of the following onion variety is suitable for खरीब क्रोप इन में से कौन सी वराइटी खरीब क्रोप के लिए suitable माने गए है option है अरका सूपर, option B है भीमा रेट, option C है भीमा श्वेता या option D है भीमा सूपर तो इस में से कौन सी वराइटी खरीब सीजन के लिए suitable है तो जो भीमा सूपर है वो खरीब सीजन के लिए suitable वराइटी है अगला प्रशनाता है परपल ब्लोच of onion is cast by onion का जो परपल ब्लोच होता है वो किसके कारण से होता है किसी प्रशन में कुछ भी तुरुटी लगे तो क्रपया कमेंड करके जरूर बताएं धन्यवाद किसी की बाल ब्लोच भी तुरुटी तो किसी चिता है भीमा से होता है